हाय एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Unacademy की इस क्लास में। तो फास्ट मैथ कैलकुलेशन के इस श्रृंखला में आज हम कवर करेंगे कि square कैसे फाइंड करते हैं। किसी भी अगर आपको संख्या दे दी जाए, चाहे दो अंकों की, आज हम दो अंकों की संख्या का करेंगे। यदि आपको टू डिजिट नंबर दिया है, दो अंकों की संख्या दी हुई है, तो उसका square तुरंत कैसे निकालें। हालांकि आपको रिकमेंड करूंगा कि सौ तक का square याद रखिएगा एग्जाम के लिए, ताकि आपको सरलता पड़े। बट फिर भी यदि आप कहीं पर अटकते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जल्दी कैसे करना है। तो square निकालना है हमें, तो square निकालने की श्रृंखला में आई है, शुरू करते हैं आज का हमारा ये वीडियो। और इस क्लास में हम जानेंगे कि कैसे square को फाइंड किया जा सकता है। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं। Finding square नंबर्स आपने देखा होगा, बहुत सारे नंबर आते हैं, कई बार square दे देता है और तुरंत समझ में नहीं आता है कि कौन सा होगा कौन सा नहीं होगा। तो सपोज करिए आपको 36 का square निकालना है, ठीक है। 36 का square वैसे तो होता है बारह सौ छियानवे, क्योंकि आप में से कई लोगों को याद है, मुझे भी याद है, लेकिन जिन्हें याद नहीं है वो क्या कर सकते हैं, बेसिकली आपको करना यह है कि अगर आपको 36 का square निकालना है तो आप बड़ा सा चौराहा ऐसे बनाइए, चौराहा मेथड, ठीक है। अब ये जो संख्या दिख रही है आपको, सबसे पहले संख्या क्या दिख रही है आपको, तीन दिख रही है। इस तीन का square यहां पर रखिए जो कि होता है नौ, और हमेशा डबल डिजिट रखना, कम पड़ जाए तो आगे जीरो लगा लेना। फिर दूसरी तरफ रखना है छह का square जो कि होता है छत्तीस। अब नीचे वाले बॉक्सेस में इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन, यानी कि तीन गुणे छह गुणे दो, ठीक है। तीन छंग अठारह, अठारह दूनी होता है छत्तीस। तो छत्तीस कैसे लिखेंगे, पहले वाले के नीचे कुछ भी नहीं लिखना है, उसके बाद छत्तीस लिखना है, लास्ट में जोड़ दीजिए, आ गया छह तीन नौ, नौ तीन बारह, यानी कि छत्तीस का square होता है बारह सौ छियानवे। क्लियर हो गया, बड़ा इजी है। और क्वेश्चन लेते हैं और प्रैक्टिस करते हैं। सपोज करिए आपको दे दिया है संतानवे का square निकालने को और आपको पता नहीं है कि संतानवे का square क्या होता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे आप, नौ का square इक्यासी हो जाएगा, उसके बाद सात का square यहां पे रखिए उनचास हो जाएगा। फिर नीचे वाले में तीनों का मल्टीप्लीकेशन रखिए जो कि होता है नौ सत्ते तिरसठ और तिरसठ दूनी होता है एक सौ छब्बीस। बस शुरू हो जाइए, जोड़ दीजिए, छह चार दस, दो एक तीन एक चार, और यहां पर हो जाएगा नौ, चौरानवे सौ नौ आ जाएगा आपके पास। काफी इजी है, बहुत ज्यादा सरल हो जाता है। इस तरीके से जब भी आप करेंगे आपके लिए काफी ज्यादा इजी हो जाएगा। अगला देख लेते हैं। मान लीजिए आपको दिया हुआ है बयासी का square, कैसे करेंगे आप, सबसे पहले आठ का square, आठ का square होता है चौसठ, ठीक है। फिर दो का square होता है चार, तो याद रखना डबल डिजिट रखना, कम पड़ जाएगा तो आगे जीरो लगा लेना, डबल डिजिट से कम नहीं रखना, चार मत रख देना, जीरो चार रखना, <clears throat> ठीक है। नीचे क्या होगा, तीनों का मल्टीप्लीकेशन, आठ गुणे दो गुणे दो, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, तो यहां पर आ जाएगा आपके पास बत्तीस। हो गया मल्टीप्लाई, बड़ा सरल है, जोड़ दीजिए, छह तीन नौ हो जाएगा, यानी कि बयासी का जो square होगा वो होगा सिक्स नाइन टू फोर। काफी सरल है, स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा।
क्योंकि फास्ट मैथ है तो थोड़ा सा जल्दी ही कराऊंगा ताकि आप लोगों ने एक रिदम पकड़ पाए। और याद रखना मैथमेटिक्स जब आप लोग को आने लग जाए तो आपको फटाफट ही बढ़ना है, आपको अपनी ट्रेन जल्दी बढ़ानी है। तो ये हो गया। एक अलग से आपको एक रूल बताता हूं। जैसे मान लीजिए आपको पैंसठ का square निकालना है, तो यहां पर आपको मैं दो मेथड बताता हूं। पहली मेथड तो जो आप सीख चुके हो, छह का मेथड, छह का square छत्तीस, पांच का square पच्चीस, और इसके बाद इन दोनों को आप मल्टीप्लाई कराएंगे इन तीनों को, तो छह पंचे तीस दूनी आएगा साठ। ठीक है, साठ आप लिख लीजिए, जोड़ दीजिए, आ जाएगा आपके पास बयालीस सौ पच्चीस आ गया। ठीक है, ये तो एक मेथड हो गया, लेकिन एक दूसरा मेथड भी है और उसके लिए आप ये जान लीजिए कि जिन संख्याओं का इकाई अंक यानी कि यूनिट डिजिट अगर पांच है, जैसे पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन, पैंसठ, पचहत्तर, पचासी या पंचानवे, मतलब किसी का भी अगर लास्ट में ना इकाई अंक अगर पांच है तो और सरल हो जाता है। कैसे? जैसे पैंसठ का ही निकाल रहे हैं तो पैंसठ का square अगर आपको निकालना है तो आप पांच को देखो, सिर्फ पांच को देखो, पांच का square क्या होता है? पच्चीस होता है। फिर छह को पकड़ो, छह के बाद क्या आता है? छह के बाद आता है नंबर सिस्टम में सात, इनको मल्टीप्लाई करा दो, छह सात बयालीस हो गया पैंसठ का square, है कि नहीं? ठीक इसी प्रकार अगर आप पचासी का square निकालेंगे तो पांच का square क्या होगा? पच्चीस, आठ के बाद क्या आता है? नौ, तो नौ आठ बहत्तर हो गया। उसके बाद अगर आपको निकालना है मान लीजिए पंचानवे का square, तो पांच का square क्या होता है? पच्चीस, नौ के बाद क्या आता है? दस, तो नौ दहम नब्बे, बड़ा सरल हो गया। ठीक है, ठीक इसी प्रकार पचपन का square निकालते हैं, पांच का square क्या होगा? पच्चीस, पांच के बाद क्या आता है बताइए? छह, पांच छिक्का तीस, बड़ा सरल है। ठीक इसी प्रकार पैंतालीस का निकाल लीजिए, पांच का square क्या होता है? पच्चीस, चार के बाद क्या आता है? पांच, तो पांचों को बीस। तो I hope अब आपको square निकालने में कोई दिक्कत नहीं जाएगी। आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फास्ट मैथ की कोई और ट्रिक या कॉन्सेप्ट लेकर आएंगे। सो आज के लिए बस इतना ही, बने रहिए अकेडमी के साथ। Thank you so much.